हेलो गाइस, आपका स्वागत है हमारे JK Study Stuff में। आज की वीडियो में हम बात करने आ रहे हैं DU कॉलेज के ऐसे स्टूडेंट जो ba political science honour से बिलोंग करते हैं और साथ ही साथ वो अभी 5th semester में और उनका जो एक सब्जेक्ट है और उनका साथ ही साथ ये लास्ट एग्जाम है Develpment Process and Social Movements in Contemporary India, ये आपका सब्जेक्ट है। एंड इसके ऊपर जो हरित क्रांति से रिलेटेड मैं वीडियोस बना चुका हूँ, अगर आपने वो वीडियोस नहीं देखी है तो ऊपर आपको आई बटन दे रखा है, वहाँ पे क्लिक करके आप वीडियो की प्लेलिस्ट को ओपन करके वीडियो को देख सकते हैं। तो इस वीडियो में हम बात करेंगे भारत में जो नियोजन, मतलब जिसे हम योजना भी कहते हैं, उसके बारे में हम इस वीडियो में बात करेंगे। एंड इसके भी दो पार्ट होंगे। Then उसके बाद हम ये पूरा जो पूरी जो यूनिट है या फिर आपका जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन आप कह सकते हो वो कंप्लीट हो जाएगा। तो भारत में जो नियोजन है इसके बारे में हम जानेंगे। सबसे पहले इसकी शुरुआत कैसे हुई थी, इसकी स्थापना कब की गई थी और इससे रिलेटेड भारत में कौन-कौन से कदम उठाए गए थे, इसके बारे में हम इस वीडियो में जानेंगे। तो देखते हैं भारत में नियोजन संविधान के द्वारा, मतलब भारत का जो संविधान है उसके द्वारा, मतलब कि जब संविधान बन गया था भारत के अंदर तो भारत को एक गणतंत्रात्मक राज्य घोषित किया गया था। मतलब इसको घोषित किया गया था कि भारत अब गणतंत्र हो चुका है। भारत में संविधान बनने तथा उसके लागू होने के बाद संविधान के निर्माता, मतलब जो संविधान, जिन्होंने संविधान को बनाया था, ठीक है, उन्होंने या जो संविधान सभा के सदस्य थे, उन्होंने सामाजिक आर्थिक विकास योजना के लिए एक रास्ता चुना था। मतलब कि जब भारत का संविधान बन चुका था, क्योंकि उससे पहले भारत की स्थिति बहुत ही ज़्यादा ख़राब थी, क्योंकि ब्रिटेन का राज चल रहा था भारत के अंतर्गत और ये कम से कम 200 सालों तक चला था। और उसके बारे में अगर हम बात करें तो उस समय भारत की स्थिति बहुत ही ख़राब हो गई थी। तो उसको सुधारने के लिए या फिर भारत ने आत्मनिर्भरता प्राप्त करने के लिए संविधान को बनाया था और उसमें नियम कायदे कानून को बनाया गया था कि किस तरह के कायदे कानून हमें फॉलो करने हैं। उसके बाद उसे बनने के बाद ठीक दो महीने बाद 26 जनवरी 1950 को लागू कर दिया गया था। तो लागू होने के साथ और साथ साथ बनने के साथ भारत गणतंत्र कहला चुका था। मतलब जिस भी देश में अगर संविधान होगा तो वो गणतंत्र देश कहलाएगा, ठीक है। जैसे कि भारत के पास संविधान है तो भारत भी क्या कहलाएगा, गणतंत्र देश। अब इसके बारे में और इन्फॉर्मेशन अगर हम जानें तो ये लिखा हुआ है कि भारत में आर्थिक, सामाजिक और साथ ही साथ किसी प्रकार का विकास करने के लिए भारत ने योजना को चुना था। मतलब हमें कोई भी अगर विकास करना है, किसी प्रकार का विकास करना है, चाहे वो राजनीतिक हो, सामाजिक हो, आर्थिक हो या सांस्कृतिक हो, किसी प्रकार के विकास के लिए हमें योजना की ज़रूरत पड़ती है। भारत ने सभी प्रकार की गतिविधियों को चलाने और उसका संचालन, ठीक है, या फिर हम कह सकते हैं संचालन करने के लिए या उस पर कंट्रोल बनाने के लिए मध्य मार्ग, मतलब कि बीच का रास्ता अपनाया था।
क्योंकि भारत पूरी तरीके से, देखो बीच के रास्ते का मतलब होता है कि मिश्रित अर्थव्यवस्था को भारत ने चुना था, ठीक है। जब संविधान लागू हो चुका था तो भारत ने जैसी मतलब कि 1947 में अपना तो जो था भारत आज़ाद हो गया था, लेकिन उसके तीन साल बाद या ढाई साल के बाद क्या हो गया था, अपना संविधान बनकर और साथ ही साथ लागू भी कर दिया गया था। और इसके बारे में अगर हम बात करें तो भारत ने जैसी भारत आज़ाद हुआ तो भारत के पास दो चॉइस थी, या तो वह राज्य को अपना ले, मतलब ऐसी व्यवस्था जिसमें सरकारी चीज़ें होगी, सारी की सारी सारी चीज़ें गवर्नमेंट होगी, एक भी चीज़ प्राइवेट नहीं होगी। लेकिन भारत ने इसको भी नहीं चुना। और साथ ही साथ दूसरे विकल्प था हमारे पास कि प्राइवेटाइजेशन की जाए, मतलब पूरी चीज़ें प्राइवेट कर दी जाए, जैसे कि यूएसए के अंदर है। तो हमारे पास दो ऑप्शन थे, लेकिन भारत ने किसको चुना, बीच वाले रास्ते को चुना। मतलब कुछ चीज़ें राज्य की भी होगी, मतलब थोड़ी सी चीज़ें गवर्नमेंट की होगी और कुछ चीज़ें प्राइवेट की होगी। तो मिश्रित अर्थव्यवस्था को चुना। और तो इसमें सीधा यही बताया गया कि जो भारत ने बीच का रास्ता अपनाया था, क्योंकि भारत पूरी तरीके से राज्य को, राज्य का हस्तक्षेप मतलब कि दखल नहीं चाहता था और ना ही निजीकरण का, इसलिए भारत ने मध्यम मार्ग चुना, मतलब मिश्रित अर्थव्यवस्था को चुना, ठीक है। अब इसके बाद अपना जो आता है वो है योजना आयोग। भारत में योजना बनाने के लिए हमें एक ग्रुप की या संगठन की ज़रूरत पड़ती है, जिसको हम योजना आयोग के नाम से भी जानते हैं। मतलब भारत में किसी प्रकार का विकास करना है तो योजना आयोग का होना ज़रूरी है। इसके अंदर योजना से संबंधित सारे के सारे मुद्दे उठाए जाते हैं कि किस प्रकार की योजना हमें बनानी है, ठीक है। अब इसके जो हेड है उसके बारे में जानेंगे और योजना आयोग की स्थापना कब की गई थी और इसका आज वास्तविक नाम क्या है, ठीक है। तो योजना आयोग की स्थापना मार्च 1950, मतलब जब अपना संविधान लागू भी हो चुका था और बन भी चुका था। बना तो अपना 26 नवंबर 1949 को था, लेकिन उसे लागू किया गया था ठीक दो महीने बाद जनवरी में, ठीक है, 26 जनवरी 1950 में। तो ठीक उसके दो महीने बाद, मतलब मार्च में क्या हुआ था, जनवरी में तो लागू हुआ था, मार्च में 1950 में भारत में क्या हो गया था, योजना आयोग की स्थापना कर दी गई थी, जो योजना से रिलेटेड सारे मुद्दे उठाता है। सरकार के एक प्रस्ताव द्वारा की गई थी योजना आयोग की स्थापना। अब इसके जो हेड है उसकी बात करें तो प्रधानमंत्री इसके अध्यक्ष बने, मतलब योजना आयोग का जो हेड होगा, जो सारी चीज़ें देखेगा, वो होगा प्रधानमंत्री। जैसे कि वर्तमान में अपने प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी है, तो नरेंद्र मोदी इसके क्या होंगे, योजना आयोग के अध्यक्ष होंगे वर्तमान में, ठीक है। जैसे जैसे प्रधानमंत्री चेंज होंगे तो योजना आयोग का जो हेड होगा वो भी चेंज होता जाएगा, लेकिन रहेगा प्रधानमंत्री, ठीक है। तो देखते हैं एक जनवरी 2015 में, मतलब अभी चार पाँच साल पहले की बात करें तो एक जनवरी 2015 में योजना आयोग के अस्तित्व में क्या लाया गया था, परिवर्तन लाया गया था, ठीक है। और इसको क्या बना दिया गया, नीति आयोग बना दिया गया था, ठीक है। मतलब एक जनवरी 2015 आया तो उसके बाद योजना आयोग का नाम बदलकर नीति आयोग रख दिया गया। बाकी सारी की सारी एक्टिविटी वही थी। इसके भी अध्यक्ष कौन होंगे, प्रधानमंत्री रहेंगे। किसी प्रकार का चेंज नहीं किया गया, बस एक ही चेंज किया गया। योजना आयोग का दूसरा नाम क्या रख दिया, नीति आयोग, ठीक है, जिसके अध्यक्ष प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी है, ठीक है, वर्तमान में। एवं वर्तमान में उपाध्यक्ष की बात करें तो वो है राजीव कुमार। नीति शब्द, अब देखो जो नीति आयोग है इसका नाम देखो, नीति जो होता है एन आई टी आई, ये तो शॉर्ट में। अब इसकी फुल फॉर्म की बात करें तो फुल फॉर्म है आपकी national institute for transforming India, ठीक है। ये नीति आयोग के अंदर जो नीति है उसकी पूरी की पूरी फुल फॉर्म है। अब इसके बाद हम बात करेंगे जो योजना आयोग है या नीति आयोग के कार्य की बात करेंगे और उद्देश्य की, ठीक है। इसमें थोड़ा टफ लैंग्वेज में, लेकिन आपको बस एक्सप्लेनेशन जो दूंगा वैसा ही लिख के आना है। तो देखो, योजना आयोग के कार्य या फिर नीति आयोग के कार्य या उद्देश्य, जिसको हम लक्ष्य भी कह सकते हैं, वह निम्नलिखित है, आपको ऐसे लिखना है। फिर उसके बाद जो फर्स्ट पॉइंट है, देखो, देश के भौतिक संसाधन, मतलब ऐसे संसाधन जिनको देखा जा सकता है, जिनको छुआ जा सकता है, ठीक है, और मानव शक्ति का अनुमान लगाना, ठीक है। देश के अंदर जितने भी संसाधन हैं या जिसको हम देख सकते हैं उसका पहले तो अनुमान लगाना है कि कितने पर कितने हमारे पास संसाधन हैं। अगर संसाधन कम है तो हमको उसकी ज़रूरत पड़ सकती है, लेकिन अगर संसाधन ज़्यादा है तो इससे तथा देश की आवश्यकता, मतलब राष्ट्र की आवश्यकता के अनुसार उन संसाधनों की वृद्धि का पता लगाना, ठीक है, कि किस तरह से इनकी वृद्धि हो सकती है। तो इस प्रकार की जो लक्ष्य हैं वो योजना आयोग में रखे जाते हैं। मतलब कि एक तरीके से बात यह है कि देश के अंदर हमें भौतिक संसाधनों की वृद्धि करनी है, इसके लिए हमें योजना आयोग की ज़रूरत पड़ती है। पहला पॉइंट तो ये हो जाएगा। दूसरी बात करें, संसाधनों के संतुलन, संतुलित उपयोग के लिए अत्यंत प्रभावकारी कदम उठाना। मतलब देश के अंदर ना संसाधन ज़्यादा भी नहीं होनी चाहिए, ठीक है, जिससे कि क्षेत्र में कमी आ जाए, और दूसरी बात संसाधन ज़्यादा कम भी नहीं होने चाहिए, तो संतुलित होने चाहिए हमारे पास, और उसके लिए हमें प्रभावकारी कदम भी उठाने चाहिए, बढ़िया कदम उठाने चाहिए। ये यो, ये योजना का निर्माण करना चाहिए इसके लिए, ठीक है। दूस अगली बात है इसमें योजना के क्रियान्वयन, मतलब योजना को चलाने के चरणों का निर्धारण करना तथा इस उद्देश्य के लिए संसाधनों का नियमन करना, मतलब संसाधनों को तय करना। आर्थिक विकास की वधताओं की ओर संकेत करना, मतलब आर्थिक विकास को बढ़ाने के लिए हमें संकेत करना चाहिए कि किस प्रकार से हमारे देश में आर्थिक विकास हो सकता है, तो इसके लिए भी योजना आयोग की ज़रूरत पड़ती है। योजना के प्रत्येक चरण के सफल क्रियान्वयन के लिए आवश्यक तंत्र का स्वरूप तैयार करना या फिर निर्मित करना, मतलब कि योजना जो है उसको सफल बनाने के लिए हमें बढ़िया सा सिस्टम, आवश्यक तंत्र मतलब होता है इम्पोर्टेंट सिस्टम, उसका स्वरूप तैयार करना पड़ेगा। मतलब एक तरीके से अगर प्लानिंग को सक्सेसफुल बनाना है, जिस तरह की प्लानिंग हम कर रहे हैं, जिस विकास के लिए हम प्लानिंग कर रहे हैं, तो उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, बढ़िया से योजना तैयार करनी पड़ेगी।
और एक सिस्टम को तैयार करना पड़ेगा। समय समय पर योजना की चरणावार प्रगति का अवलोकन करना और आवश्यक उपायों की सिफारिश करना। मतलब समय समय पर हमें योजना को सफल बनाने के लिए सिफारिश भी करनी पड़ेगी, किस तरह से हमें योजना को सफल बना सकते हैं, ठीक है।